सिर्फ एक मुठी घी में भून कर खालो आपको पूरी जिंदगी, शुगर, कॉलेस्टरॉल, दिल की बीमारी, हडियों की कमजोरी और मुटापा कभी नहीं होगा नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों, आज हम आपके लिए एक कमाल की ओशडी लेकर आए हैं, जिसको बनाने के लिए आपको ज़्यादा ज़नजट करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों, आज जो हम आपके लिए ओशडी लेकर आए हैं, उससे आपकी डाविटीज ठीक हो जाएगी इसमें कैलरी की मात्रा कम होती है इसलिए आपका वजन भी घट जाएगा और दोसो ये कॉलेस्टोल रहीत होता है कॉलेस्टोल, फैट और सोडियम की इसमें कम मात्रा पाई जाती है इसलिए आपका कॉलेस्टोल नियंतरम में रहेगा अगर आप इसका सेवन करते हैं लोगों का blood pressure high रहता है उनके लिए ये कमाल की ओश्दी है और दोसों अगर आप इस ओश्दी का सेवन करते हैं तो आपका heart मजबूत बनता है और आपके जो उम्र बढ़ने की प्रिक्रिया है वो रुक जाती है यानि आपको बुड़ापा भी कभी नहीं आता और दोसों जो विक्ती थोड़ा सा काम करने के बाद ही ठक जाते हैं ठकावट आ जाती है उनके शरीर में उनको बार-बार लेटने का मन करता है तो वो ठकावट भी से दूर हो जाती है और जिन लोगों को जोडों में धर्द रहता है कमर में धर्द रहता है घुटनों में धर्द रहता है पैरों में, हाथों में ये कहीं पर भी body pain रहता है वो इससे ठीक हो जाएगा अगर आप इसका सेवन करते हैं और इससे शरीर की कमजोरी दूर हो जाती है शरीर एनर्जी से भर जाता है अगर आप इस ओश्दी का सेवन करते हैं दोस्तों ये ओश्दी कैल्शियम से भर पूर होती है इसलिए आप केश्रीर में कैल्शियम की कभी भी कमी नहीं होगी कैल्शियम की कमी नहीं होगी तो जाहिसी बात है कि आपकी हडिया भी मजबूत बनेंगी हडियों में दर्द नहीं होगा, हडियां मजबूद वनेगी दोस्तो इस ओश्डी की तासीर ठंडी होती है इसलिए गर्मियों में भी आप इसका प्रियोग कर सकते हैं इस ओश्डी का प्रियोग दोनों मोसम में किया जाता है यानि सर्दी में भी आप इसका सेवन कर सकते हैं और घर्मी में भी सेवन कर सकते हैं इसका दोस्तों अगर इस ओश्दी का आप सेवन करते हैं तो जिन लोगों को कब्ज किसमत से हैं वो ठीक हो जाएगी और जिन लोगों को अनिद्रा की बिमारी है यानि उन्हें नीद नहीं और दोस्तों जिन लोगों को मदमे हैं डाइवटीज है उन लोगों की डाइवटीज को ये औश्डी खतम कर देती है मदमे के कारण श्रीर में कमजोरी सी आ जाती है कमजोरी फील करते हैं लोग जिनको मदमे होता है और और भी बहुत सारे कम्प्लिकेशन आ जाते हैं से जिनको मद में होता है तो वो इस ओश्डी का सेवन कर सकते हैं इस ओश्डी से उनके शरीर में जांसी आ जाएगी कमजोरी महसूस नहीं होगी उने बिल्कुल भी और जीन लोगों का ब्लड प्रेशर हाई रहता है वो इसका अराम से सेवन करें और दोस्तों ये एक एंटी एजिंग का काम करती है इसलिए तवचा को ये निखारने में बहुत हैल्प करती है जुरियों से छुटकारा मिल जाता है अगर इसका सेवन किया जाए इसमें दोस्तों फाइबर काफी मात्रा में पाया जाता है और कैलरी कम होती है तो आपका मुटापा भी से ठीक हो जाता है किड्नी के लिए ये हमारे बहुत ही फाइदेमंद और्ष्ट्री है दिल के लिए फाइदेमंद है अगर आपको हार्ट अटक आने का डर है तब भी आप इसका सेवन कर सकते है इसका सेवन करने से जो हमारे अंदर बैड कॉलेस्टोल बढ़ता है वो भी कंट्रोल में आ जाता है अगर आप इसका हर रोज सेवन करते हैं शरीर की कमजोरी दूर हो जाती है अगर हम और आल हेल्थ की बात करें, तो इससे हमें बहुत सारे पैनिफिट मिलते हैं, स्ट्रेस दूर कर देता है, जिन लोगों को सोच लगी रहती है, आगे क्या होगा, या किसी के भी बारे में वो सोचते रहते हैं, ज्यादा डरते रहते हैं, सोच कर परिशान होते रहते ह उन्हें, वो ठीक हो जाती है, गुटनों में दर्ध है, चल फिर नहीं सकते, खाट पर जकड़ा हुआ इंसान भी इस ओश्री से ठीक हो जाता है, खडिया मजबूत बन जाती हैं लोहे की तरह, अगर आप इसका सेवन करते हैं, तो अब बात आती है दोस्तों, वो ओश्री क कौन सी है, दोस्तों इस ओश्री का नाम है मखाने, मखाने को फोक्टनक के नाम से भी जाना जाता है, इसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए गर्मी हो, चाह सर्दी, इसका प्रियोग हम दोनों वोसम में कर सकते हैं, और दोस्तों ये खाने में भी बहुत अच्छे लगते है अब बात आती है, दोस्तों, आपने इसका सेवन कैसे करना है, कैसे आप सेवन करें इसका, की हमें इतने सारे फायदे मिल जाएं इसके, दोस्तों आपने क्या करना है, एक पैन ले लेना है, या कड़्हाई लेनी है, जो भी आपके घर में easily available हो, कड्हाई, पैन, जो भी, उसमें आपने एक चमच घी डालना है, देसी घी डालने, इसको थोड़ा सा गरम कर ले, और गरम होते ही दोस्तों, आपने एक मुठी मखाना लेना है, मखाने को आपने इसमें भूल लेना है, इस तरह से आपने इसको भूल लेना है, और भूलने के बाद दोस्तों आपने इस जोडों का दर्ध है, बैक पेन है, हडियों में दर्ध है, वो आपकी ठीक हो जाएगी, बुड़ापा कभी नहीं आएगा आपको, और दोस्तों ये एंटी अजिंग का भी काम करती है, आपकी जो जूरिया वगरा है, वो सब खतम कर देगी, आपके चेहरे बर निखार ला दे उमर बढ़ने की प्रिक्रिया को ये रोख देगी, मतलब कि भुड़ापा आपको कभी नहीं आएगा अगर आप इसका सेवन करते हैं, बेवज़े की ठकावट है आपको, ये थोड़ा सा काम करने के बाद आप ठक जाते हैं, तो वो ठकावट भी से दूर हो जाती है, और द खानों का सेवन करते हैं, क्योंकि इससे हमारा इम्यून सिस्टम बहुत ही मजबूत हो जाता है, और इम्यून सिस्टम अगर मजबूत होगा, तो काफी बिमारियां अपने आप ही ठीक हो जाएंगी, और काफी बिमारियां हमें लगने से ही दूर रहेंगी, तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी आज से ही एक मुठी मखाना हर रोज घी में भून कर खाना स्टार्ट करें, ऐसा करने से आपकी काफी समस्य हल हो जाएंगी और आपके श्रीद में तागत आ जाएगी, फुलादी बोडी बन जाएगी आपकी, तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक्यू दोस्तों